Triber एक affordable practical car है जिससे Renault ने August में launch किया था और Triber के launch से जस्थ पहले Hyundai ने अपनी छोटी hatchback Grand I.10 Nios को भी market में swift के against introduce किया था Triber और Grand I.10 Nios दोनों एक दूसरे से दिखने में काफी different है लेकिन इनके कुछ variants के prices overlap करते हैं तो किसी भी बायरेक के लिए इनका comparison करना लाजमी है और इस वीडियो में हम उनके लिए ये comparison simplify कर रहे हैं कैसे? Triber और Grand I.10 Nios का similar price वाला एक-एक variant लेके देखते हैं कि कौन सी car को purchase करना ज़्यादा sensible है लेकिन इससे पहले latest car news और reviews के लिए आप हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले इन दोनों गाडियों को details में compare करने से पहले हम आपको इनके prices और specification बता देते हैं ताकि आपको ये idea हो जाए कि basic level पे इन दोनों cars में क्या-क्या differences है सबसे पहले देखते हैं इनके prices Tribor और Grand I-10 Nios दोनों गाडियों के prices start होते हैं around 5 lakh से और जहां Tribor का top RXZ variant आपको 6.49 lakh का पड़ेगा वहीं Nios का sports variant इसके price के सबसे close है at 6.38 lakh दोनों cars के इन variants का price difference है सिरफ 10,650 रुपीज I hope आप जानते हैं कि Tribor का RXZ ही वो variant है जो maximum ऐसे wires को suit करेगा जो car regularly चलाते हैं अगर आपको ऐसा नहीं पता था तो आप हमारी Tribor variant explained वीडियो देख सकते हैं जिसमें हमने clearly explain किया है कि Tribor का कौन सा variant किसको लेना चाहिए Tribor variant explained वीडियो का link आपको इस वीडियो के description में मिल जाएगा क्योंकि Tribor RXZ और Grand I10 Nios sports के prices same range में है तो इन cars को हम 3 criteria's पे compare करेंगे Body type, specification और features और अपनी fadding के basis पे ये देखेंगे कौन सी car better overall package है अब इन cars को एक एक करके इन criteria's पे consider करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं दोनों की dimensions की Renault Tribor length, width और height सभी dimensions में Nios से बड़ी है In fact, Tribor का wheelbase यानि इसके आगे और पीछे वाले wheels के बीच का distance Nios के comparison में 186 mm बड़ा है तो chances है कि Tribor में Nios के comparison में leg space जादा होगी Tribor का boot भी Nios के boot से बड़ा है 5 seats के साथ Tribor का boot space है 625 liter और Nios का boot space है 260 liter तो size, cabin space या boot space अगर आपकी priority है या यू कहें कि बस बड़ा size और जादा space ही आपकी requirement है तो Tribor ही better option है लेकिन space के साथ साथ अगर आप performance और features भी consider कर रहे हैं तो Tribor और Nios के बीच का ये comparison बहुत interesting होने वाला है इसलिए इस वीडियो को end तक देखेगा लुक्स के department में दोनों ही कास दिखने में काफी अच्छी है जहां Nios एक youthful hatchback लगती है वहीं Tribor का exterior design calm and soothing है Tribor को आप एक hatchback और MPV का mix भी मान सकते है front और rear से Tribor काफी wide लगती है लेकिन side से दिखने पे ये compact modern day MPV वाली feel देगी लुक्स के case में सबकी अपनी राय होती है और हम सबके opinion की respect करते है लेकिन हमारे according Nios उन लोगों को पसंद आएगी जिनको compact और stylish design पसंद है यही बात जरूर है कि Tribor जो एक sub 4 meter 7-seater car है इसको Renault ने काफी अच्छी अच्छी design किया है और ये भी दिखने में बुरी नहीं है तो जहाँ तर लोगों को Tribor बसंद आनी चाहिए वैसे जो Tribor Nios से बड़ी है लेकिन Nios का 1.2 liter petrol engine ना सिर्फ Tribor के 1 liter petrol engine से displacement wise बड़ा है बलकि जादा powerful भी है engine power को compare करें तो Tribor में जहाँ 72 PS power मिलती है वही नियॉस में आपको 83 PS power मिलेगी क्योंकि Tribor में 7 लोग बिठाने का भी option है तो इस case में engine को idly जादा बड़ा होना चाहिए था वैसे नियॉस जो Tribor से छोटी है और जादा powerful भी तो ये expected है कि ये चलाने में भी आपको जादा मजा देगी Transmission के case में Tribor सिरफ manual transmission के साथ ही launch हुई है लेकिन नियॉस sports variant को आप AMT मतलब की automatic transmission के साथ भी ले सकते हैं जिसके लिए आपको लगभग 60,000 extra देने पड़ेंगे Tribor में भी AMT का option आएगा लेकिन वो कब आएगा शायद अगले साथ तो engine के basis पे इन दोनों cars में से Nios का ही upper hand है ये ज़्यादा powerful भी है और इसमें automatic का भी option मिल जाएगा अभी तक हमने इन दोनों cars को dimensions, looks और engine specs के basis पे compare किया है और अभी तक का result कुछ इस तरह से है जहां Tribor एक clear winner है interior space के मामले में वहीं Nios का engine on paper Tribor से better है अब बात करेंगे features की जिससे हमें एक clear winner मिलेगा क्योंकि इससे ही decide होगा कि कौन सी car है जादा value for money features के case में Tribor RXZ और Grand I10 Nios sports में आपको काफी features common मिलेंगे और ये सिरफ basic features नहीं है क्योंकि हम compare कर रहे हैं दोनों गाडियों के higher variance को Tribor का RXZ top variant है और Nios sports top से एक नीचे वाला variant इससे पहले हम ये देखे कि Tribor और Nios में unique features क्या है आईए देखते हैं दोनों car's में common features कौन से है Since हम 6.5 lakh extra room के आसपास की गाडियां compare कर रहे हैं तो आजकल की modern day car's के हिसाब से इन दोनों car's में आपको सभी basic safety features मिलेंगे जैसे dual front airbags, ABS, reverse parking sensor, reverse parking camera, center locking और speed sensing auto door lock बाहर से दिखने में भी इन दोनों गाडियों में as such कोई कमी नहीं लगेगी क्योंकि आपको bumpers, door handles और ORVM तीनों ही body color में मिलेंगे और DRLs के साथ roof rails भी हैं इन common features की list में कुछ ऐसे features भी हैं जो common तु हैं लेकिन एक दूसरे से थोड़ा different है जैसे आपको दोनों cars में 8 inch infotainment system मिलता है with 4 speakers and android auto, apple carplay and voice recognition के साथ बट ट्राइबर में आपको इसके साथ twitters भी मिलते हैं दोनों में keyless entry है लेकिन ट्राइबर में smart card मिलता है और Nios में foldable key front power outlet यानि जहां पे आप mobile charger लगा सकते हैं वो ट्राइबर में available है लेकिन Nios में direct USB charging point है और lastly, दोनों में roof antenna है लेकिन Nios में shark fin antenna मिलेगा अब दोनों cars की unique features देखते हैं जिससे ये judge करना असान हो जाएगा कि overall कौन सी car है better value for money Triber RXZ के कुछ ऐसे features भी है जो Nios के comparison में advantage देते हैं जो unique features Triber के looks को improve करते हैं वो है projector headlamps और force kit plates on bumpers safety के point of view से Triber में दो front airbags के edition में side airbags भी मिल जाएंगे जो Nios में नहीं आते Triber RXZ के functional features list में सबसे पहले बात करते हैं driver seat के नीचे extra storage की जिसमें आप गाड़ी साफ करने का कपड़ा रखेंगे या फिर गाड़ी में पड़े समान को चोरो की नज़र से दूर रखने के लिए भी यूज कर सकते हैं storage की बात कर रहे हैं तो आपको बता जाते हैं कि इसमें lower glove box से साथ-साथ upper glove box भी आता है और lower glove box और center glove box में cool storage भी है अब detail में बात करते हैं ट्राइबर की उस feature की जो maximum logo का bind decision impact करेगा ट्राइबर एक 7-seater car है और इसमें आपको 3rd row का option भी मिलता है और ये row removable भी है ये easy fix seats में fold और tumble का भी option मिल जाता है इस feature के बदालत आप इसमें normal 5-seater या family size के लिए 6 और 7-seater और ज़्यादा luggage carry करने के लिए 4 या 2-seater की तरह भी use कर सकते है और comfort के point वे से सबसे important second row seats recline भी हो जाती है ये सब feature है जो ट्राइबर के Rxz variant में Neos sports के comparison में आपको ज़्यादा मिलते हैं और इनके लिए आपको मात्र 10,000 रुपे एक्स्टा खर्चने होंगे अब बात करते हैं Neos sports के unique features की ट्राइबर के तरह ही Neos sports में भी कई ऐसे features हैं जो आपको सिर्फ Neos में ही मिलेंगे इन में से कुछ ऐसे features हैं जिने हम highlight करना चाहेंगे वो है projector fog lengths, turn indicator on ORVM और ये ORVM electrically fold function के साथ आते हैं and 14 inch alloy wheels sports variant में 14 inch alloy wheels आते हैं और top variant में यानि Asta में 15 inch alloy wheels आते हैं वैसे तो alloy wheels आप driver में भी लगवा सकते हैं लेकिन ये एक expensive upgrade होगा Neos के interior में आपको driver seat adjust करने का option भी मिलता है steering पे audio and bluetooth controls and automatic climate control जैसे features भी मिलेंगे ये features Neos में convenience improve करते हैं इन features को highlight करने का reason Nasraven का usage है बलकि इन में से कुछ ऐसे features भी हैं जो इस segment की cars के top variant में expect किये जाते हैं आप notice करेंगे कि इन में से कुछ features feel good features हैं और ये आपकी गाड़ी के style element को बढ़ाते हैं जैसे alloy wheels और turn indicators on ORVM So Tribor और Neos दोनों की unique features को compare करके हमें लगता है कि दोनों ही overall value के terms में at par है यानि दोनों की अपनी कुछ खासियत है और buyers को इनके extra features similar value deliver करेंगे क्योंकि Tribor और Grand I10 Neos दोनों ही at par है in terms of being value for money तो इन दोनों कास में से एक pick करना अब असान है जादा powerful engine और modern day features होने के कारण इन दोनों कास में से जादर buyers को हम Grand I10 Neos sports recommend करेंगे ये कार एक better overall package है Tribor RXZ के comparison में Tribor की खासियत है इसकी practicality cabin space और third row और जिन buyers के लिए ये तीनों priority है उन्हें Tribor ले लेनी चाहिए तो इसी के साथ complete होती है हमारी ये comparison video in case इन दोनों गाडियों से लेटेड आपके कुछ सवाल हो तो आप नीचे हमें comment section में बता सकते हैं या अगर आप चाहते हैं कि हम किनी दो गाडियों को आपके लिए compare करें तो वो भी आप हमें comment section बता सकते हैं और हम कोशिश करेंगे कि उन दोनों गाड़ियों के comparison आपके लिए एक वीडियो form में लेकर आएं For more details आप हमारी website www.v3cars.com पे भी जा सकते हैं या हमें Facebook और Insta पे follow करें सभी links वीडियो के description में available हैं